जैसे दूदी भोफड़ा बहूत अग्वुत हैं, ऐसे ही बहुत अच्छी आउश़द है स्वैन पांग गरूद, वो भी बहूत अग्वुत. उसका नाम हम हलप, बहुत अग्वुत. अगर गले का कोई भी तरास हो जया है खासी होती है बार-बार खासी होती है सर्दी होती है बार-बार सर्दी होती है बच्चों को कई बार वो टॉंसिलाइटिस हो जाता है दर्द होता है टॉंसिल्स का ये गले के सभी तरास की सबसे अच्छी आउशद है हरत हरत लेने के दो तरीके हैं आप हरत को गरम पानी में डाल के ले सकते हैं या गरम दूद में डाल के ले सकते हैं दूसरा तरीका हरत में मद मिला के ले सकते हैं और हड़त में गाए का तूप मिलाके भी ले सकते हैं यह दो तरीके से हड़त नहीं जाती है या तो पानी और दूद में लीजिए गरम करके और या तो मद में या गाए के तूप में लीजिए गले के सभी रोगों में अद्वुट काम होती है मैंने आपको का बार बार खासी आती है बार बार सर्दी होती है बार बार जुकाम होता है ये सभी के लिए ओशदी है खड़त बच्चों को तॉंसिल की जितनी भी तक्रीफ है उसकी सबसे अच्छी ओशद हड़त टॉंसिलाइटिस की तकलीफ में आप गॉप्टर के पास जाएंगे वो तुरंट करेगा ओपरेशन कराओ बच्चों के टॉंसिल काटके निकालो कभी मत कराना उनको थोड़े दिन हड़क देगे हमेशा के लिए टॉंसिल की तकलीफ खतब होगे और ज्यादा टॉंसिल की तकलीफ है कुछ बच्चों को तो सूखी हड़क जो होती है पाउडर के रूप में उसको सीधे गले में डाल दीजे अंदर चमच में हड़क भरिए गले के अंदर तक चमच ले जाएए और छोड़ दीज़ पस साथ मिनट में लार के साथ मिलकर वो अपने आप नीचे उतर जाएगी और हफ्ते में दो बार भी आपने अर्सा किया तो हमेशा जलिए टॉंसिल की तकलीफ बच्चों की खतर हो जाएगी यही हड़क रख्त का भी शोधन करती है नीवे तूप से हड़क का भूद आप पीते रहें या बच्चों को हड़क का भूद पिलाते रहें तो रख्त में कभी भी कोई दोश नहीं आता रख्त में कोई विकार नहीं आता और रख्त विकार ना हो तो शरीर में कोई रोग नहीं आता आसमेश और हड़द एंटी वाइरल है एंटी बायोकिक है एंटी पायोकिक है एंटी इंकलिम मेट्री है पाँच गुर एक साथ हड़द मरें कहीं चोट लग गई है तुरंट हड़द लगा दीजे फूल बंदो जाए सेवलल लगाने की जुरुद नहीं कोई एंटी सब्सक्रीम लगाने की जुरुद नहीं और जिनके शरीर को यह बात को आप गुनवीरता से और ध्यान से सुनें जिनके शरीर को रंग साफ करना है आपको ऐसा लगता है कि आपका रंग थोड़ा डार्क है थोड़ा ब्लेक है आप थोड़ा गोरा होना चाहते हैं रंग साफ करना चाहते हैं तो हड़त से अच्छी कोई वस्तु पूरी दुनिया में नहीं जिनको रंग अच्छा करना है अपने शरीर का नियमित रूप से हड़त खाईए दूद में डालके नहीं तो पानी में डालके नहीं तो मद्य मिलाते रंग नियमित रूप से आपका साथ होता जाए दुनिया में जो काम कभी भी फेर इन लवनी नहीं कर सकती वो हड़त कर सकती कितना लेती हम वहीं आदा चम्मच लेमेथी रूप से लेना पड़ेगा ज्यादा बिम तक लेना gust ये डिमलुलटी तो कुछ नहीं करती मैंने फेर एल लबली को लगा के देख़ा एक मशी को चार साल रिगड़ लग wysy अभी भी काली ती काली है इसलिए फेरेल लबली तो कुछ भी नहीं करती यह बगवास है और टीवी में बोगस जाहिरा है और महंगी इतनी आती है फेरेल लबली 25 ग्राम 40 रुपई की तो हिसाब निकालेंगे तो 1600 रुपई किलो आती अभी 1600 रुपई किलो की फेरेल लबली लाएं उससे अच्छा है 20 25 रुपई किलो हड़ ले आई उसकी ताकत बहुत है और आपको एक और महीति देता हूँ जिनको शरीर की लकीफ ऐसी है कि सूरी के प्रकाश में थोड़ा भी निकलें तो त्वचा में जलन होने लगती है इन सब लोगों को मेरी विंती है कि हड़ लगाएं हड़ लगाके आप बाहर निकलिए कभी भी तुचा में जलन नहीं होगी सन बर्न कभी भी नहीं होगा सन स्ट्रोक कभी नहीं है और ऐसे लोग जिनको जीवन में भ्रह्मचरे का पालन करना है अपने शरीर की शक्ति और वीरे को सुरक्षित रखना है वो नियमित रूप से हड़त खाएं अधुत उपयोग है दुनिया की सबसे खतरनाग भीमारी जो किसी ओशच से ठीक नहीं होती है वो हड़त से ठीक होती है और उसका नाम है कैंसर आप माहिती हैं आपको हड़त अमेरिका में पेटेंट करा ली गए अमेरिका सरकार ने हड़त पर 30 पेटेंट लिए और ये सार के घर में जो काम आती है वो सूखी हड़त है पाउडर के रूप में एक ताजा हड़त आती है लीली हड़त कहते हैं आंपा हड़त कहते हैं ताजा हड़त कहते हैं जो खेत में से निकलके सीधे आती है उस हड़त की चट्पी बनाएं उसमें से रस निकलता है वो रस कैंसर क पुर्णत्रफे होट में 他नुम्हेंग कायनसर को इसकी वικάक इसकी विए। जिसको गले का स्टॉकंत्र तो दियावें हैं। कुर्णत्र कीयो हें और स्टॉशिकरतो च्छीन इत्पर 506 प्रेशन के सुनान्द दूस्पर्खमट् सर्ट शार्णत्र में नहीं है और दुनिया के किसी देशική हरत में ըहीं連 पाकिस्तानी हरत में यह दलामि इस ब्भारत की सफ़ी तो हरता पादा हरत मिले और घर में कोई cancer का मरीद शोबनों तो कारस मिल करने के थोड़ा नद मिलाके उसको लेंवित रूप से पिलाते रहें। और मद ना मिला सके किसी कारण से तो हड़कब गुर मिलाके काटवी मिलाके उसको देते। नमस्कार दोस्तो अगर आपको भी इन वीडियोस से फायदा हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में जै हिंद या वंदे मातरम लिखना ना भूले राजीव दिक्षित जी की वीडियोस को अपने दोस्तों अपने परिवार वालों के साथ शेयर जरूर करें ताकि ये ग्यान वो भी ले सकें धन्यवाद दोस्तों जै हिंद